हेलो my dear student, हमारा जो है क्लास चल रही थी, फोर्टीन नंबर जो है हमारा अध्याय चल रहा था और कंटिन्यू करते हैं इसको। अगला है हमारा tick fever. Tick fever tick fever पशुओं में होने वाला एक बुखार है जो रक्त परजीवी, ये देखिए ये खास बात है, ये इंपॉर्टेंट बात है, पता होना चाहिए कि एक रक्त परजीवी है जो पशु का जो रक्त होता है उस रक्त में चला जाता है और ये जो टिक फीवर रोग है वो फैलाता है बोयोफिलस माइक्रोप्लस। ये वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे आ जाए कि टिक फीवर किस वजह से होता है तो याद रखना है टिक फीवर एक रक्त परजीवी की वजह से होता है। और रक्त परजीवी का नाम क्या है अगर आपसे पूछ लिए, बोयोफिलस माइक्रोप्लस है। क्या है भाई? बोयोफिलस माइक्रोप्लस। अब आ जाइए रोग के लक्षण क्या है। भूख की कमी, वजन घटना। भाई इस रोग में क्या है, खून के अंदर ये रक्त परजीवी चला जाता है तो इससे क्या होगा, एक तो भूख की कमी हो जाएगी, जो पशु है उसको भूख नहीं लगेगी, है ना। वजन घटना, फिर जब भूख नहीं लगेगी तो बहुत कम खाएगा, कम खाएगा तो क्या होगा, वजन घट जाएगा। अब क्योंकि इसका नाम ही जब फीवर है तो ऑब्वियसली बात है बुखार की अचानक इसमें शुरुआत हो जाएगी, भाई बुखार की बात तो आएगी। फिर जब आपको ये पता है कि ये एक रक्त परजीवी है, जब आपको ये पता है रक्त परजीवी है तो रक्त की क्या होगी, कमी हो जाएगी, मतलब खून की कमी हो जाएगी। और बाकी तो देखो दूध उत्पादन में कमी हो जाएगी। ये दो चार चीजें और बना के आप लिख देना। समझ में आया कि भाई क्या हो रहा है रोग के लक्षण में, क्या हो रहा है तो कि भैया जो पशु है उसको एक तो इस जब ये रक्त परजीवी पशु के अंदर प्रवेश कर जाता है, कौन सा रक्त परजीवी है, बोयोफिलस माइक्रोप्लस, जब प्रवेश कर जाता है तो इससे भूख में कमी आती है, है ना, वजन घट जाता है और बुखार आ जाता है। अब क्योंकि रक्त परजीवी है तो खून की कमी आ जाती है और दूध उत्पादन में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। क्लियर है भाई यहाँ तक? चलो, जो विद्यार्थी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, आपके लिए बेहतर से बेहतर हम क्लासेज आपको देंगे। फिर उसके बाद आ जाइए रोकथाम एवं उपचार। रोकथाम एवं उपचार की यदि मैं बात करूं प्यारे विद्यार्थियों, रोगी पशुओं को स्वस्थ पशुओं से दूर रखना चाहिए। भाई ये भी ये, ये तो हमेशा ही है भाई, रोगी जो पशु है उसको स्वस्थ पशुओं से क्या करो, दूर रखो, है ना। जिस स्थान पर, ध्यान से सुनना, जिस स्थान पर टिक बुखार का प्रकोप हो उस स्थान के आसपास की जो वनस्पति है उसको जला देना चाहिए। आपको लग रहा है कि भाई इस क्षेत्र में टिक फीवर का है, वहां वनस्पति जला दो, बेसिक बात है, कोई ज्यादा। पशुशाला में विभिन्न कीटनाशी, क्योंकि जो है ये टिक क्या है, एक छोटा सा इंसेक्ट टाइप होता है। तो पशुशाला में विभिन्न कीटनाशी दवाइयों का समय समय पर पशु चिकित्सक की सिफारिश के अनुसार छिड़काव करना चाहिए। ब्लूटॉट्स का छिड़काव पशु चिकित्सक की सिफारिशों के अनुसार करना चाहिए। ब्लूटॉट्स एक रसायन है और इसका जो छिड़काव है जो है पशु चिकित्सक कहे तब आप छिड़काव करो। तो ये तो क्या बेसिक बात है रोकथाम और उपचार की, ये ध्यान रखना है आपको। क्लियर है भाई यहाँ तक? चलो फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए भाई अब आ जाते हैं दुग्ध ज्वर पर, मिल्क फीवर, है ना। मिल्क फीवर देखिए इसको हम क्या कहते हैं, हाइपोकैल्सीमिया कहते हैं। ये लिख लेना, हाइपोकैल्सीमिया। हाइपो का मतलब होता है कमी, कैल्सीमिया, ये ध्यान रखना। हाइपो, हाइपो ये जो शब्द है इसका मतलब होता है कमी। हाइपो का मतलब क्या होता है, कमी। तो हाइपोकैल्सीमिया यानी कि कैल्शियम की कमी। जो कैल्शियम की कमी है ये कहाँ पर होती है, ये होती है लाडलो ध्यान रखना है खून में। पशु के खून में जो है कैल्शियम की कमी हो जाती है जब दुग्ध ज्वर होता है। और जनरली ये दुग्ध जो ज्वर है, मिल्क जो फीवर है, होता कब है, जब पशु ब्याह जाता है या ब्याने से जस्ट पूर्व, ब्याने से जस्ट एक दो दिन पहले या ब्याने के जस्ट बाद जो है ये रोग हाइपोकैल्सीमिया हो जाता है। इसमें कैल्शियम की कमी हो जाती है खून में। यह एक उपापचय या मेटाबॉलिक रोग है, ये ध्यान रखना। ये मैं बता चुका हूँ कि एक मेटाबॉलिक रोग है, मतलब कोई भी सूक्ष्म जीव इसमें भागीदार नहीं होता है, केवल एक तत्व की कमी हो जाती है, जो तत्व कौन सा है, कैल्शियम। एक खास बात और बताता हूँ दुग्ध ज्वर की, जितने भी हमने रोग पढ़े थे उन सभी रोगों में जो पशु का जो शरीर का तापमान है वो बढ़ रहा था, और यहाँ पर जो है शरीर का जो तापमान है, पशु के शरीर तापमान, शरीर तापमान क्या होता है इस, इसमें कम होता है। मैं फिर बोल रहा हूं, जितने भी रोग हमने पढ़े उन सभी रोगों में पशु के शरीर का तापमान बढ़ रहा था, लेकिन दुग्ध ज्वर में पशु के शरीर का तापमान घटता है, ये ध्यान रखें। चलिए भाई मिल्क फीवर को पढ़ लेते हैं। यह एक उपापचयी मेटाबॉलिक रोग है जो गाय भैंसों में ब्याने के कुछ समय पहले या ब्याने के कुछ समय बाद होती है। अभी जस्ट मैंने बताया कि ब्याने से कुछ समय पहले और ब्याने के कुछ समय बाद जो है ये रोग होता है।
इसमें अच्छा ये रोग ब्याने के टाइम पे ही क्यों होता है? क्योंकि जब ब्याता है पशु तो आपको पता है लगातार चार दिन तक जो क्षरण प्राप्त होता है, जो थनों से जो सफेद लैक्टियल क्षरण प्राप्त होता है, जिसे खीस कहा जाता है, कोलेस्ट्रम कहा जाता है, उस खीस या कोलेस्ट्रम में कैल्शियम अत्यधिक मात्रा में चला जाता है। जब अत्यधिक मात्रा में चला जाता है तो पशु के शरीर में शरीर में बोलो तो रक्त में किसकी कमी हो जाती है? कैल्शियम की कमी हो जाती है। तो इसलिए ये रोग होता है। और देखिए, इसमें पशु के शरीर में कैल्शियम की भारी कमी हो जाती है और मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं। देखिए, कैल्शियम की कमी होगी तो मांसपेशियां क्या होंगी? कमजोर हो जाएंगी। शरीर में रक्तचाप, जो ब्लड प्रेशर होता है, की काफी कमी हो जाती है। अंत में पशु काफी सुस्त, बेहोश और निठाल सा हो जाता है। अब देखिए, पशु क्या है? सुस्त, बेहोश और निठाल, बिल्कुल निर्जीव अवस्था में पड़ जाता है। ऐसा लगता है जैसे पशु में से दम निकाल ली गई हो, पूरी दम निकाल ली गई हो। आप खुद देखिए, आपकी बॉडी में से कैल्शियम नहीं हो आपकी बॉडी में, तो आप भी ऐसे ही पड़े रहोगे टुकड़ के, सेम ऐसे ही पशु की बॉडी में से ऐसे कैल्शियम निकल जाती है तो पूरा शरीर एकदम निठाल सुस्त अवस्था में पशु पड़ा रहता है बेचारा। क्लियर है? फिर देखिए, प्राय दुग्ध ज्वर, सुनने ध्यान से, प्राय दुग्ध ज्वर अधिक दूध देने वाली संकर गाय भैंसों में अधिक होता है। देखिए, ये जो दुग्ध ज्वर है सबसे ज्यादा देखने को मिलता है संकर गाय में और भैंसों में। क्यों? क्योंकि जो ज्यादा दूध देती है ना, उनमें ये सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। क्योंकि भाई ज्यादा दूध देने का तात्पर्य क्यों? क्योंकि जितना ज्यादा दूध देंगे खीस प्राप्त होगा, उसमें उतना ही ज्यादा कैल्शियम जाएगा, शरीर से कैल्शियम दूध में चला जाएगा। इसलिए यह रोग अधिकतर ब्याने के पांच से सात दिन के अंदर हो जाता है। इस रोग में पशु का सामान्य तापमान कम हो जाता है, ये खास बात है। इसको वेरी इंपॉर्टेंट लगा लेना, एग्जाम में क्वेश्चन आता है। यही इकलौता एक हम कह सकते हैं रोग है जिसमें शरीर का तापमान क्या होता है, कम हो जाता है। सामान्य रूप से गाय भैंसों के सीरम में कैल्शियम का लेवल नौ से ग्यारह मिलीग्राम पर सौ एम एल होता है। ये ये भी डिजिट आपको याद रखनी है कि जो सीरम होता है, जो ब्लड सीरम होता है, उसमें कैल्शियम लेवल सामान्य कितना रहता है। तो देखिए, ये सामान्य लेवल है नौ से ग्यारह मिलीग्राम प्रति सौ एम एल, यानी कि सौ एम एल सीरम में सात से ग्यारह, सॉरी सौ एम एल सीरम में नौ से ग्यारह मिलीग्राम कैल्शियम लेवल होता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सामान्य पशु में कैल्शियम लेवल कितना होता है, सामान्य पशु में कैल्शियम लेवल नौ से ग्यारह मिलीग्राम प्रति सौ एम एल होता है, यानी कि सौ एम एल सीरम में 9 से 11 मिलीग्राम क्या होता है? कैल्शियम होता है। एमजी मतलब मिलीग्राम, ये क्या होता है? मिलीग्राम, और ये एमएल का मतलब मिलीलीटर। क्लियर है? चलो, इस रोग में यह स्तर घटकर सात हो जाता है, सात परसेंट नहीं सात हो जाता है, इसको करो ओनली सात, यानी कि जो कैल्शियम लेवल है वो कितना हो जाता है? सात मिलीग्राम पर सौ एम एल। यदि कैल्शियम का स्तर घट के इतना हो जाता है तब क्या है? मिल्क ज्वर हो जाता है। सात या सात से कम यदि हो जाता है तो क्या होता है? मिल्क फीवर हो जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? देखिए दुग्ध ज्वर में रक्तचाप में क्या हो रहा था, ब्लड प्रेशर में क्या होती है, इसमें कमी आती है। इसमें रोग में शरीर का तापमान के साथ क्या बताया था मैंने, शरीर का तापमान कम हो जाता है। और क्या बताया है, कैल्शियम लेवल कितना होता है, नौ सौ नौ से ग्यारह मिलीग्राम प्रति सौ एम एल होता है। ये कब होता है तो देख लेते हैं, एक और बार पढ़ लेते हैं इसको। यह एक उपापचयी रोग है जो गाय भैंसों में ब्याने के कुछ समय पहले या ब्याने के कुछ समय बाद होती है। इसमें पशु के शरीर में कैल्शियम की भारी कमी हो जाती है, मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं, शरीर में रक्तचाप की काफ़ी कमी हो जाती है। अंत में पशु काफ़ी सुस्त, बेहोश बेहोश तथा निठाल सा हो जाता है। प्राय दुग्ध ज्वर अधिक हो अधिक दूध देने वाली संकर गायों भैंसों में अधिक होता है। यह रोग अधिकतर ब्याने के पाँच से सात दिन के अंदर हो जाता है। इस रोग में पशु का सामान्य तापमान कम हो जाता है। सामान्य रूप से गाय भैंसों के सीरम में कैल्शियम लेवल 9 से 11 मिलीग्राम प्रति 100 एम एल होता है। इस रोग में यह स्तर घटकर 7 मिलीग्राम प्रति 100 एम एल हो जाता है। क्लियर है? चलो, हाइपोकैल्सीमिया इसका दूसरा नाम है, ये ध्यान रखना है, यानी कि कैल्शियम की कमी। कैल्शियम की कमी किसमें हो जाती है? खून में हो जाती है, ब्लड में हो जाती है। फिर आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं रोग का कारण, क्या क्या कारण हैं देख लेते हैं। रक्त सीरम, जो ब्लड सीरम में कैल्शियम का स्तर सात मिलीग्राम सौ एम एल से कम होना, यानी कि, और देखिए अब मैं इसको कारण को और अच्छे से बता देता हूं आपको। सबसे पहला कारण है कि ब्लड सीरम में जो है यदि कैल्शियम का स्तर सात मिलीग्राम प्रति सौ एम एल से कम हो गया तब। फिर देखिए रक्त में कैल्शियम, ध्यान से सुनना, कैल्शियम की कमी प्रमुख चार कारणों से होती है। अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए कि पशु के रक्त में कैल्शियम की कमी ये चार कारण बताइए, क्या कारण है जिनकी वजह से होती है। सबसे पहला कारण, ब्याने के काफी, ब्याने के बाद काफी मात्रा में कैल्शियम खीस कोलेस्ट्रम के साथ बाहर आ जाता है। खीस में रक्त से बारह तेरह गुना अधिक कैल्शियम होता है। ये खीस क्या है? जो है ये खीस है तीन से चार दिन तक जो क्षरण आता है, ऐसे थनों से थनों से थनों से तीन चार दिन तक जो क्षरण आता है, जो लैक्टियल क्षरण आता है, उसे खीस कहा जाता है। फिर बाद में इसको दूध कहा जाता है। तो याद रखना है, जो जब आपने देखा होगा, गांव में भी देखा होगा, जब गाय भैंस ब्याती है तो ब्याने के तीन से चार दिन तक कोलेस्ट्रम प्राप्त होता है, मतलब जो लैक्टियल क्षरण प्राप्त होता है उसको गर्म किया जाता है, गर्म करने पर वो फट जाता है और एक अलग ही खीस प्राप्त होता है, बहुत पौष्टिक होता है, बहुत ज़्यादा पौष्टिक होता है, आपने खाया हो तो। तो उस खीस में क्या है, खीस में कैल्शियम की मात्रा अत्यधिक मात्रा में चली जाती है। जब कैल्शियम अत्यधिक मात्रा में चली जाती है तो क्या होता है, शरीर में कैल्शियम की, ब्लड में कैल्शियम की कमी हो जाती है। तो देखिए, खीस में रक्त से बारह से तेरह गुना अधिक कैल्शियम होता है। कैल्शियम की मात्रा किस में चली गई, खीस में चली गई, तो पशु के रक्त में क्या हो गया, कैल्शियम कमी कमी हो गई। ये पहला कारण हो गया। ठीक है भाई, चलो दूसरा कारण देखते हैं। ब्याने के बाद एकाएक खीस में बहुत ज्यादा कैल्शियम निकल जाने के कारण, ध्यान से सुनना, ब्याने के बाद एकाएक खीस में बहुत ज्यादा कैल्शियम निकल जाने के कारण हड्डियों से शरीर को कैल्शियम जल्दी नहीं मिल पाता है। अब क्या होता है देखिए, जो कैल्शियम था वो किस में चला गया भाई, वो चला गया खीस में, जो कि हमेशा जाता है। क्लियर है। अब क्या हुआ, जो हड्डी है, इन हड्डियों से, हड्डियों भाई हड्डियों में क्या होता है, कैल्शियम होता है। इन हड्डियों से जो कैल्शियम है वो कहाँ जाता है, जनरली शरीर में जाता है, शरीर में। तो कई बार क्या होता है, सामान्य बात में यदि बात करें तो जब गाय भैंस ब्याती है तो गाय भैंस ब्याने के साथ जो है खीस का उत्पादन होता है, खीस निकलता है, सामान्य अवस्था है, कोई दिक्कत नहीं है। हड्डी से शरीर में कैल्शियम आ जाएगा। कैल्शियम की कमी जब हो जाएगी तो कहाँ से आ जाएगा, हड्डी से शरीर में कैल्शियम आ जाएगा, पूर्ति हो जाएगी। लेकिन यदि मिल्क फीवर, दुग्ध ज्वर रोग की अवस्था है, दुग्ध ज्वर उपापचय रोग की अवस्था है, उस अवस्था में क्या होगा, कैल्शियम खीस में जाएगा जाएगा।
लेकिन हड्डियों से शरीर में जाने में क्या है, टाइम लगेगा। कई बार क्या होता है, हड्डियों से शरीर में कैल्शियम पहुंचने में क्या है, टाइम लग जाता है, और जब टाइम लग जाता है तो क्या हो जाता है, दुग्ध ज्वर यानी कि मिल्क फीवर हो जाता है। एक तो ये बात होगी। दूसरी, यदि ब्याने के बाद पशु को कम मात्रा में आहार दिया जाता है तो रूमन व आंतों में भी कम आहार होने से ये अन्न कम सक्रिय होने और कैल्शियम का अवशोषण भी कम होगा। थके हुए व मूठे पशुओं में जो है दुग्ध ज्वर जल्दी होता है। ये मूठे नहीं भूखे, ये ध्यान रखें। अब एक और बात, जब पशु ब्या गया तो ब्याने के तुरंत बाद आपको कैल्शियम युक्त दाना खिलाना चाहिए, और इतना खिलाना चाहिए बहुत ज़्यादा। एट सेकेंड डियर स्टूडेंट, चलिए हाँ थोड़ा सा डिस्टर्ब हो रहे, फोन आ गया था। चलिए भाई देखें क्या है, ब्याने के बाद एटा खीस में बहुत ज़्यादा कैल्शियम निकल जाने से हड्डियों से शरीर को कैल्शियम जल्दी नहीं मिल पाता, एक ये कारण था। ब्याने के बाद पशु को कम मात्रा में आहार दिया जाता है, जो रूमन या आंतों में भी कम आहार होने से ये अन्य कम सक्रिय होने कैल्शियम का अवशोषण भी कम होता। थके हुए और भूखे पशुओं में दुग्ध ज्वर जल्दी होता है। यदि भूखा पशु है, थका हुआ पशु है, तो दुग्ध ज्वर के चांसेस कम हो जाते हैं, सॉरी दुग्ध ज्वर के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि भूख लगेगी और थका हुआ है तब ज़्यादा बढ़ जाते हैं। आहार में कैल्शियम की कमी होना एक और कारण है। जब पशु को खिलाया जाता है, खिलाई पिलाई की जाती है, तो पशु को बहुत पहले ही, ब्याने से बहुत पहले ही कैल्शियम देना चाहिए, है ना, ये ध्यान रखें। यदि नहीं दे रहे तो भैया क्या हो जाएगा, आपका दुग्ध ज्वर हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? चलो लिखें इसे, आगे बढ़ते हैं। फिर रोग के लक्षण क्या क्या है, रोग के लक्षण देख लेते हैं। पहले पशु सुस्त और धीरे धीरे कमजोर सा या ढीला हो जाता है, ये रोग के लक्षण है। पहले क्या है, पशु सुस्त और कमजोर और ढीला हो जाता है। पशु अपनी गर्दन को पेट की ओर मोड़कर निठाल सा बैठा रहता है। पशु क्या करता है, जैसे ही दुग्ध दुग्ध ज्वर हो जाता है, मिल्क फीवर हो जाता है, पशु एकदम ऐसे निठाल सा पड़ा रहेगा, बिल्कुल जैसे उसमें जान ही नहीं है, कोना पकड़ के पड़ा रहता है बेचारा, गर्दन को ऐसे मोड़ लेता है और पड़ा रहता है। शरीर का तापमान सामान्य से थोड़ा कम हो जाता है, ये भी मैंने बताया। शरीर का तापमान क्या है, सामान्य से थोड़ा कम हो जाता है। पशु के हाथ लगाने पर पशु ठंडा महसूस होता है। क्लियर है। आंखें सूज जाती हैं, आंखों की पुतलियां फैलकर बड़ी हो जाती हैं। आंखें क्या है, जो आंखें हैं वो क्या है, सूख जाती हैं, और आंखों की जो पुतलियां हैं वो फैलकर बड़ी हो जाती है।
रोग होने के दो से तीन दिन बाद पशु में चलने फिरने तक की क्षमता नहीं रहती। जब पशु के रोग हो जाता है तो आपको पता है पशु की पूरी जान सी निकल जाती है, इवन पशु चल फिर भी नहीं पाता है, है ना। और देखो वह एक जगह पर बेहोशी की अवस्था में पड़ा रहता है, चल फिर नहीं पाता। फिर मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं। ये मैंने फर्स्ट बार आपको जब पहला पढ़ाया था तब मैंने बताया था कि मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं। अब देखिए मांसपेशियां कमजोर हो जाने के कारण पशु गोबर व पेशाब करने में असमर्थ हो जाता है, कंट्रोल ही नहीं रहता, ना तो गोबर पर कंट्रोल रहता है ना पेशाब पर कंट्रोल रहता है, क्योंकि मांसपेशियां क्या है कमजोर हो जाती हैं। अपने आप पेशाब निकल जाता है, अपने आप जो है गोबर निकल जाता है, पता ही नहीं चलता, समझ रहे हो। तो ये मांसपेशियां कमजोर हो जाने के कारण पशु गोबर और पेशाब करने में असमर्थ है। पशु के रोग हो गया है तो चलने फिरने में दिक्कत आ जाती है पशु के, पशु बेहोशी अवस्था में पड़ा रहता है, आंखें सूख जाती हैं, आंखों की पुतलियां फैलकर बड़ी हो जाती हैं, आंखें बड़ी हो जाती हैं, शरीर का तापमान सामान्य से कम हो जाता है, पशु गर्दन को पेट की तरफ मोड़कर निठाल सा पड़ा रहता है, पशु सुस्त हो जाता है, कमजोर हो जाता है, ढीला हो जाता है। ये बेसिक सी बात है, लिखिए आप ये, है ना। चलिए, अगर पांच बात पढ़ोगे तो दो बातें तो याद रहेंगी। चलिए आगे बढ़ें, फिर देखते हैं उपचार। रक्त में कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए तुरंत रक्त में कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट 500 ml का अंतःशिरा इंजेक्शन लगाएं। ये खास बात है, आपसे क्वेश्चन आ सकता है लो कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट इसका जो इंजेक्शन है, ये जो इंजेक्शन है ये किस रोग में लगाया जाता है, तो याद रखना है। देखिए कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट, भाई कैल्शियम यानी कि इसमें क्या होगा, कैल्शियम होगा। कब लगाया जाएगा? जब कैल्शियम की कमी हो जाएगी, मतलब दुग्ध ज्वर हो जाएगा। और देखिए क्या है, अगर कभी कभी कैल्शियम के साथ, देखिए उपचार का मतलब क्या है, उपचार का मतलब है जब रोग हो चुका है, जब रोग हो चुका है तब आप क्या उपचार कर रहे हो। बचाव का मतलब रोग ना हो, इससे हम पहले से पहले ही बचाव के उपाय कर लें। ये तो क्या है, रोग से बचाव मतलब हम पहले ही कर लेते हैं ता, ताकि दुग्ध ज्वर ना हो। लेकिन यदि दुग्ध ज्वर हो जाता है तो हमें उपचार करना है। आप कंफ्यूज ना हो कि उपचार का मतलब क्या और रोग से बचाव का मतलब क्या। रोग से बचाव रोग होने से पहले किया जाता है ताकि रोग ना हो, इसलिए किया जाता है रोग से बचाव। उपचार कब किया जाता है? जब रोग हो चुका है तब उसका उपचार किया जाता है। क्लियर है? चलिए दूसरा क्या है, अगर कभी कभी कैल्शियम के साथ मैग्नीशियम की कमी हो जाए तो कैल्शियम मैग्नीशियम बोरोग्लूकोनेट।
500 ml का अंतःशिरा इंजेक्शन पशु चिकित्सक की सिफारिश से लगाएं। ये ध्यान रखें, क्या है, पशु चिकित्सक की सिफारिश से लगाएं। अगर कभी कभी कैल्शियम के साथ मैग्नीशियम की भी कमी हो जाए हो तो कैल्शियम मैग्नीशियम बोरोग्लूकोनेट 500 ml इंजेक्शन लगाना है। अब आ जाते हैं रोग से बचाव। पशु को पशु को कैल्शियम युक्त आहार खिलावें। पशु को क्या करना है, कैल्शियम युक्त आहार। अब रोग से बचाव, कैल्शियम युक्त आहार खिलाओगे तो रोग होगा ही नहीं, समझ रहे हो? तो कैल्शियम युक्त आहार खिलाएं। पशु को ब्याने से पूर्व ही विटामिन की खुराक देना शुरू कर दें। पहले ही खुराक देना शुरू कर दो तो रोग होगा ही नहीं। ब्याने के पूर्व ही पशु को कैल्शियम युक्त दाना खिलाना शुरू कर दें। अरे कैल्शियम युक्त दाना खिलाना शुरू करोगे तो भी रोग नहीं होगा। प्रतिदिन पचास से साठ खनिज लवण खिलावें, ये भी खिलावें। तो ये क्या है, रोग से बचाव है। अब ऐसा यदि आप करोगे, कैल्शियम युक्त आहार खिलाओगे, विटामिन की खुराक दोगे, कैल्शियम युक्त दाना खिलाओगे, कब, ब्याने से पूर्व, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये रोग होगा ही नहीं, कहाँ दिक्कत है। चलो लिखें आप, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए भाई, अब ये हमने रोड पढ़ ली। अब हम आगे जो है बाकी का फड़किया और ये रोड अगली क्लास में पढ़ेंगे। चलिए भाई, आज के लिए बहुत है। Thank you so much for watching video, thank you so much.